Hello friends, I am Nisha. Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। आज मैं निशा की रसोई में लेकर आई हूँ राजस्थान की गठिया रेसिपी जो बेसन की बनती है नमकीन, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब बनती है फ्रेंड्स। आप इसे कई फ्लेवर में बना सकते हो, वहाँ भी कई फ्लेवर में बनती है, सिंपल बनती है, लहसुन के फ्लेवर में बनती है, जो आपको पसंद हो। बिना सांचे के मैं बनाना बताऊँगी कि कैसे बनाएँगे। ये सांचे से भी बनती है और बिना सांचे के भी बनती है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स बिल्कुल फाइन बेसन लिया है, एक कटोरी। टेस्ट के हिसाब से नमक रखेंगे। दो चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया है मैंने। आप यहाँ पे देसी घी भी दो चम्मच यूज़ कर सकते हैं, पसंद आपकी है। यहाँ पर मीठा सोडा लिया है एक पिंच, थोड़ा सा पानी लिया है और यहाँ पर एक पिंच से दो पिंच मैंने हींग ली है, अजवाइन लिया है फ्लेवर के लिए। तो अब इसको हम क्या करेंगे, इन सारे सामग्री को हमको यूज़ करना है बेसन की गठिया रेसिपी में जो राजस्थान की बहुत प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर हम और सबको बहुत पसंद आती है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर बना के देखिएगा। बिल्कुल खस्ता महीनों तक आप इसको इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो बेसन को एक बाउल में हम डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं सारे बेसन को एक बाउल में डाल ली हूँ और इसमें हम फ्लेवर के हिसाब से अजवाइन डालेंगे। आप अगर लहसुन डालना चाहो तो लहसुन का भी फ्लेवर इसमें पेस्ट डाल सकते हैं। तो यहाँ पर बेसन मैंने डाल लिया है, इसे मैंने चाल कर लिया है और यहाँ पर मैं फ्लेवर के लिए आधा चम्मच अजवाइन डालूँगी, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। टेस्ट के हिसाब से मैं इसमें नमक डालूँगी, जितना आपको कम ज़्यादा पसंद हो आप उस हिसाब से डालिएगा। हींग ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आपको पसंद हो तो डालिएगा, मगर कोई भी नमकीन में हींग पड़ता है तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। दो चम्मच मोयन के लिए हम रिफाइंड ऑयल डाल रहे हैं, आप देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को, और यहाँ पे मैं मीठा सोडा डाल रही हूँ एक पिंच। मीठा सोडा डालने से ये थोड़ी फूली फूली सी और सॉफ्ट बनेंगी। आप चाहो तो इसके बगैर भी बना सकते हो। आप इसको थोड़ा जितना भी टाइम है उससे थोड़ा ज़्यादा टाइम तक इसको रख सकते हैं, जिससे कि ये अच्छे से खस्ता बनेगी और बेसन जितना अच्छा फूलेगा उतना ही खस्ता बनेगी। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी मिक्स करके इसका बैटर तैयार कर लेंगे। ना हमें लिक्विड बनाना है फ्रेंड्स और ना ही बिल्कुल टाइट बनाना है। तो यहाँ पे पानी थोड़ा थोड़ा सा डालिए और हाथ की सहायता से अब इसे हम गूँथेंगे, जिससे कि हमें एक आइडिया मिल जाएगा कि कितने पानी की ज़रूरत है यहाँ पे, क्योंकि बेसन में ज़्यादा पानी की इस्तेमाल नहीं होता है, ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और आप देख सकते हो थोड़े ही से पानी में ही हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। बस इस तरह से हमें रेडी करके रखना था। तो अब इसको हम करीब पाँच से चार मिनट करीब रखेंगे। जब तक ऑयल हमारा गर्म हो रहा है तब तक इसको हम रखेंगे। अगर आप सोडा नहीं डाल रहे हैं तो यहाँ पर आप 10 से 15 मिनट इसे सेट होने के लिए रख दीजिए। तो यहाँ पर तीन चार मिनट मैं बस रखूँगी, जितनी देर में हम उसकी दूसरी तैयारी जब तक कर रहे हैं। ये हमने एक पाइपिंग बैग ले लिया है फ्रेंड्स, और इस तरह से हम ग्लास में लगा लेंगे। आप चाहें तो नमक की थैली या फिर दूध के पैकेट जो आता है, दूध की थैली आती है, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से दूध की थैली को धुल लीजिए और उसका कोना काट लीजिएगा, जैसे कि हम इसको कट करके दिखाएँगे कोने पे। तो इस तरह से ग्लास में लगा के आप कोई भी पाइपिंग बैग या फिर कोई भी थैली इस्तेमाल कर सकते हैं, दूध की हो, नमक की हो, तो आप यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से, इस तरह से हम भर लेंगे। अब यहाँ पर ज़रूरत के हिसाब से जितना मोटा रखना है उस हिसाब से हम नीचे की नोक कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने कट किया है तो इसको चेक कर लेते हैं कि ये पतली है कि मोटी है। तो यहाँ पर मैंने इसको कट कर लिया है। अब इस ट्रे पे हम इसको चेक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी जो नोक इसकी कटी है तो वो थोड़ी पतली कटी है, तो थोड़ा सा मोटा हम और कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने ऑयल रख लिया है। आप पाइपिंग बैग काट कर एक बार चेक कर लीजिए कि कितनी मोटी और कितनी पतली आपको बनानी है, जितनी मोटी और जितनी पतली आप इसको बना सकें। तो बिना सांचे के आप इस तरह से इसे बना सकते हैं। इस तरह से राउंड राउंड अगर चिपक भी जाएगा फ्रेंड्स तो तेल में अपने आप ही आके खुल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल को लिया है और इसको अच्छे से मीडियम फ्लेम पे गर्म कर लिया है। फ्लेम ना हमको हाई करना है ना ही लो रखना है, मीडियम पे इसको हमको बनाना है। मीडियम करके फिर इसको हमें फ्राई करना है कि हमारा बेसन जले ना। और जितने अच्छे से ये सिकेगा पकेगा उतना ही अच्छा ये करारा बनकर रेडी होगा। तो आप अपने हिसाब से हम कर लीजिएगा, क्योंकि मैं तो एक हाथ से फ़ोन पकड़ी हुई हूँ, कैमरा पकड़ी हुई हूँ, तो इस हिसाब से मैं एक हाथ से आपको पूरी तरह से प्रॉपर दिखा नहीं पा रही हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा कैमरा ब्लर हो जा रहा है, तो उसके लिए फ्रेंड्स सॉरी। तो यहाँ पर मैं इस तरह से आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से ये राउंड राउंड करके आप डाल दीजिएगा और बहुत अच्छे से सिक जाएगा। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम से थोड़ा सा कम करके रखिएगा, बिल्कुल लो भी नहीं और बिल्कुल हाई भी नहीं। हाई रखेंगे तो जल जाएगा फ्रेंड्स और लो रखेंगे तो बिल्कुल टाइट हो जाएगा। तो इसको एक साइड से सिकने के बाद हम इसको पलट देंगे। तो किसी भी फोक की सहायता से इस तरह से आप पलट दीजिएगा, जैसे आपको इजी पड़े। तो इस तरह से हम पलट लेंगे इसे और फिर इसको हम करारा होने देंगे। अच्छे से सिकने के बाद इसको हम फिर निकाल लेंगे और सारा बैच फ्रेंड्स इसी तरह से हम बनाकर रेडी करेंगे। और बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड्स ये नमकीन, आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं महीनों तक, एकदम फ्रेश रहेगी और अपने घर पे बनाएँगे तो वैसे भी फ्रेश रहेगी। बाहर की जो ऑयल से बनता है, किस ऑयल से बनता है, कितने दिन के ऑयल से बनता है, तो ये कुछ पता नहीं होता। तो आप घर पे फ्रेश नमकीन बना सकते हैं और ठंड के मौसम में नमकीन खाना और ये सब चीज़ें बहुत अच्छी लगती है चाय वाय के साथ। और दूसरा बैच भी देखिए फ्रेंड्स मैंने डाल लिया है। तो वहाँ पे मैंने फ़ोन नहीं पकड़ा था, तो मैंने ईज़िली अच्छे से दोनों हाथ के सहायता से इसे अच्छे से बना लिया है। तो आप देख सकते हो बहुत ही टेस्टी नमकीन बनकर रेडी हुई है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी होती है। तो एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, बड़े हो बच्चे हो सबको बहुत पसंद आएगी, आपको पसंद आएगी और महीनों तक बनाकर रख के खा सकते हैं। ये इतनी करारी और चटपटी सी बनती है टेस्टी लगती है। अगर ये रेसिपी आपको मेरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगे। और मेरे चैनल पर नए हैं या फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन ना दबाना ना भूलें। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ सोशल मीडिया पे मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching this video.